आप लोग तैयार हैं सब लोग? ओके, ध्यान से सुनिए ये इस पूरी कथा को, इसमें क्या लिखा हुआ है।
यीशु सब नगरों और गांवों में जा जाकर उनके आराधनालयों में उपदेश देता और राज्य के सुसमाचार का प्रचार करता और सब प्रकार के रोग तथा हर प्रकार की दुर्बलता को चंगा करता रहा। और जनसमूह को देखकर उसे लोगों पर तरस आया, क्योंकि वे उन भेड़ों की तरह पीड़ित और उदास थे जिनका कोई चरवाहा न हो। तब उसने अपने चेलों से कहा, पक्की फसल तो बहुत है, परंतु मजदूर थोड़े हैं। इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे।
यहां पे हम पैंतीस वचन में देखते हैं कि यीशु मसीह शहरों और गांवों के अंदर चलता फिरता रहा, घूमता गया और वहां पे जो आराधनालय थे उनके अंदर राज्य का सुसमाचार उसका प्रचार करता रहा और हर एक बीमारी को दूर करता रहा। प्रभु यीशु मसीह को यहां पे हम एक मिशन पर चलते फिरते हुए देखते हैं। प्रभु यीशु मसीह दुनिया में आया। प्रभु यीशु मसीह है कौन? परमेश्वर का पुत्र है। हम जब कहते हैं, और आजकल मैंने बहुत देखा है कि बहुत लोग इसका विरोध करते हैं इस बात का कि अगर वो परमेश्वर का पुत्र है तो वो परमेश्वर तो नहीं है, वो तो केवल परमेश्वर का पुत्र है। लोग ये भी कहते हैं कि अगर परमेश्वर का वो पुत्र है तो फिर उनकी माता कौन है? लोग बोलते हैं उनकी माता मरियम है। अगर यीशु की माता मरियम है और यीशु मसीह का पिता स्वर्गीय पिता है, तो लोग ये भी सोचते हैं इसका मतलब क्या मरियम और पिता परमेश्वर का संबंध किस प्रकार का है? लोग इस प्रकार का, जैसे हम इंसानी दुनिया, हम हमारी दुनिया में जो देखते हैं वही सोच हम इस बात पर भी लगा देते हैं कि अगर यीशु मसीह का, अगर यीशु मसीह पिता का पुत्र है और मरियम उनकी माता है तो शायद उनके बीच में कुछ संबंध होगा। लेकिन हमें एक बात को जानना है, यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है, लेकिन वो इस दुनिया में किसी पुरुष की सहायता से नहीं आया। मरियम और उसका धरती का पिता कौन था? कौन था धरती का पिता? यूसुफ। तो मरियम और यूसुफ के शारीरिक संबंध बनाए जाने से यीशु का जन्म नहीं हुआ। यीशु मसीह कब मरियम की कोख में आए? जब मरियम कुंवारी थी, शादी नहीं हुई थी, तब पवित्र आत्मा की शक्ति से परमेश्वर का पुत्र, परमेश्वर के पवित्र आत्मा की शक्ति से परमेश्वर के द्वारा चुनी हुई एक वर्जिन महिला, एक ऐसी महिला जिसको किसी पुरुष ने टच नहीं किया था, उसके द्वारा परमेश्वर का पुत्र इस जगत में आया। पर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अगर परमेश्वर का पुत्र किसी पुरुष की सहायता से दुनिया में आता तो क्या हो जाता? वो भी पाप में पैदा होता। जब से दुनिया के अंदर पाप आया है तब से हमें यह देखना है, जब से दुनिया में पाप आया है, हर कोई बच्चा जो आज इस दुनिया में जन्म लेता है वो पाप के अंदर जन्म लेता है।
पाप के अंदर जन्म लेता है। अभी हम राजस्थान में थे और वहाँ पर हम सपना की बहन के घर पे थे। उनकी बेटी अब ढाई साल की हो चुकी है और उनके सपना की जो छोटी बच्ची है उसके पापा ने हमसे बोला कि आजकल ना इसने एक हैबिट सीखी है। हमने बोला क्या हैबिट सीखी है? वो क्या करती है, उसके पास जो उसकी चीज है किसी ने नहीं सिखाया, बट उसके मुँह से एक चीज निकलने लग गई आजकल, और वो ये बोलती है माय टॉयज, मेरा है, ये खाना मेरा है, ये खिलौना मेरा है, ये बिस्तर मेरा है, ये व्हाटएवर मेरा है। उसने मेरा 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 करना किसने सिखा दिया? कहाँ से वो सीख गई स्वार्थ? कहाँ से? किस अपनी चीज को बच्चे क्या किसी को देना चाहते हैं? छोटे बच्चे क्या अपनी चीज किसी को देना चाहते हैं? ये किस, ये कौन से पाप को दर्शाता है? स्वार्थ को दर्शाता है। ये मेरा है, मैं किसी को नहीं दे सकता। ये स्वार्थ जो है ये परमेश्वर का गुण नहीं है, तो पाप है। पर ये आया कहाँ से? इस पाप में हम पैदा होते हैं, और जिस पाप में हम पैदा होते हैं, बस बड़े होते होते छोटी उम्र से वो पाप अपने फल दिखाना शुरू कर देता है। अगर यीशु मसीह एक पुरुष की सहायता से दुनिया में आता तो यीशु मसीह पाप के अंदर पैदा होता। जो स्वयं पाप के अंदर पैदा हुआ, क्या वो पापियों को बचा सकता है? नहीं। इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र को एक कुंवारी के द्वारा भेजा, सीधा पवित्र आत्मा की शक्ति से मरियम की कोख के अंदर यीशु मसीह पनप गए, यीशु, यीशु मसीह आ गए, और उसी से इस बात का पता चलता है कि यीशु मसीह पवित्र हैं और पाप के बिना पाप के पैदा हुए हैं। वो पाप की, वो पाप से उत्पन्न नहीं हुए हैं, वो पवित्रता से उत्पन्न हुए हैं। वो परमेश्वर के वचन और परमेश्वर की इच्छा के अनुसार और परमेश्वर की सामर्थ के अनुसार और परमेश्वर की आत्मा के द्वारा मरियम की कोख में आ गए हैं। इसलिए प्रभु यीशु मसीह क्या हैं? परमेश्वर के पुत्र हैं। परमेश्वर ने अपने पुत्र को इस जगत में क्यों भेजा? यहाँ पे हम देखते हैं कि यीशु मसीह गांव-गांव, नगर-नगर, शहर-शहर जाता रहा और यीशु मसीह वहाँ पर राज्य का सुसमाचार प्रचार कर रहा है। कौन सा सुसमाचार? किसके राज्य का? परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया जा रहा है। परमेश्वर ने अपने पुत्र यीशु को जगत में इसलिए भेजा ताकि जगत के लोगों को शुरुआत हुई इज़राइल से। परमेश्वर ने पु-, परमेश्वर ने अपने पुत्र को इसलिए भेजा ताकि यीशु मसीह कौन से राज्य का प्रचार करे? स्वर्ग का राज्य, परमेश्वर का राज्य, जहाँ पर परमेश्वर राजा है, जहाँ पर परमेश्वर सब चीजों का मालिक है, और जिस राज्य में परमेश्वर के चुने हुए लोग परमेश्वर की प्रधानता और उसकी अथॉरिटी के अधीन वो लोग चुने हुए लोग रहते हैं।
परमेश्वर ने इस जगत को बनाया, हम सब जानते हैं, अच्छा बनाया, सुंदर बनाया, लेकिन प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में क्यों आए? क्योंकि पाप जो इस दुनिया में आया उसने सब कुछ बिगाड़ दिया, और उस बिगड़ी हुई दुनिया में पापियों को, चुने हुए लोगों को बचाने के लिए प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आ गया। हालेलुया। यीशु मसीह यहां पर हम देखते हैं कि परमेश्वर स्वयं मिशन पे हैं। यीशु मसीह कौन है? परमेश्वर का पुत्र है। और हम जानते हैं कि परमेश्वर एक परमेश्वर है, कितने परमेश्वर हैं? एक। उस एक परमेश्वर के अंदर कितने शख्सियत वास करती हैं? तीन। कौन कौन सी हैं? पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। तो अगर हम बोलते हैं कि यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है तो वो परमेश्वर भी है। अगर हम बोलते हैं कि पवित्र आत्मा है तो पवित्र आत्मा क्या है? परमेश्वर भी है। परमेश्वर पिता, मेरे पीछे बोले, परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा। तो जब परमेश्वर का पुत्र आया, इसका मतलब परमेश्वर दुनिया में आ गया है। जब यीशु मसीह मरियम की कोख में आ गया, इसका मतलब परमेश्वर मरियम की कोख में आ गया। पुराने नियम में भविष्यवाणी हुई कि उसका नाम इम्मानुएल रखा जाएगा, उसका मतलब क्या है? परमेश्वर हमारे साथ। जब यीशु मसीह दुनिया में आ गया, जब यीशु मसीह 2000 साल पहले हमारे साथ आ गया, इसका मतलब कौन आ गया? परमेश्वर आ गया। और दुनिया में परमेश्वर स्वयं आया है दुनिया को बचाने के लिए। एक सुंदर दुनिया की शुरुआत हम बाइबल की शुरुआत में देखते हैं। परमेश्वर ने अच्छी, सिद्ध, सुंदर, पवित्र दुनिया को बनाया था, लेकिन मनुष्य ने पाप किया। और उत्पत्ति 3:15 जिसको भी हम पढ़ेंगे, उत्पत्ति 3:15 में इसको अभी हम पढ़ेंगे। उत्पत्ति 3 के 15 में परमेश्वर ने घोषणा की कि इस पाप में पड़ी हुई दुनिया को बचाने के लिए वो क्या करेगा। ये पहली घोषणा सुसमाचार की हम देखते हैं जो अभी हम सुनेंगे उत्पत्ति 3 के 15 के अंदर।
और मैं तेरे और स्त्री के बीच में तथा तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूंगा, वह तेरे सिर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा।
ओके, भविष्यवाणी हुई, परमेश्वर ने कहा स्त्री का बीज उत्पन्न होगा। मरियम स्त्री है, उसका बीज प्रभु यीशु मसीह है। और उस बीज के द्वारा, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा वो किसके सर को कुचलेगा? शैतान के सर को कुचलेगा, क्योंकि शैतान ने मनुष्य को भटका दिया और मनुष्य ने पाप किया। और ये ये सुसमाचार की पहली घोषणा जो हम बाइबल के अंदर देखते हैं, परमेश्वर ने चुना है प्रभु यीशु को कि वो इस जगत में पापियों का उद्धार करे। एक वचन को देखेंगे, पहला तीमुथियुस एक का पंद्रह, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। बहुत अच्छी बात लिखी है कि प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में क्यों आया है। जल्दी से पढ़ेंगे।
यह एक विश्वसनीय और हर प्रकार से ग्रहण योग्य बात है कि मसीह यीशु संसार में पापियों का उद्धार करने आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूँ।
पौलुस कहता है this is a trustworthy saying, ये विश्वसनीय बात है। सुनो, वो कहता है ये विश्वास योग्य बात है, ये पक्की बात है, ये सच्ची बात मैं कह रहा हूं, ये विश्वसनीय, विश्वास के योग्य है, विश्वास करने के योग्य सत्य की घोषणा कर रहा है। और क्या कह रहा है? दिस इज अ ट्रस्टवर्दी, और ये ग्रहण योग्य है, तुम्हें ग्रहण करना है, ग्रहण योग्य बात है, स्वीकार करो आज इस बात को। आज मैं इस चर्च में आया, एक बहन को देखा, वो बहन के, वो बहन के लिए पिछले तीन चार साल से प्रार्थना चल, चल रही है कि वो यीशु मसीह को ग्रहण करे। आज वो उस बहन को मैंने पूछा, आते ही पूछा, मैं बहुत खुश हुआ उस बहन को चर्च के अंदर देखकर, पर मैंने उस बहन से कहा तुमने ग्रहण कर लिया प्रभु को? उसने बोला मैंने अब तक ग्रहण नहीं किया। और हम शायद हम में से कितने हैं यहां पर जो सुनते आ रहे हैं लेकिन ग्रहण करने को तैयार नहीं है। लेकिन यहां पे क्या लिखा हुआ है? This is a trustworthy saying, ये एक विश्वास योग्य बात है, विश्वास करने के लायक बात है। और एक कौन सी बात है? वर्दी ऑफ फुल एक्सेप्टेंस। तुम लोग एक्सेप्ट कर लो पूरी तरह से, तुम लोग इसको ग्रहण कर लो, स्वीकार कर लो, अपने दिल और अपने दिमाग को खोल दो, अपनी आत्माओं को खोल दो ये सत्य तुम्हारे अंदर जाने के लिए। के कौन सा सत्य? कि प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में पापियों को बचाने आया। प्रभु यीशु का इस दुनिया में आने का एकमात्र single most the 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 first and foremost, सबसे पहला कारण वो दुनिया में आया पापियों को बचाने के लिए। अगर आप अपने आप को पापी मानते हो, अगर आप मानते हो और मैं मान, यदि हम मानते हैं कि हमने पाप किया है, तो एक चीज तो सत्य है, प्रभु यीशु मसीह आपको बचाने आया है। और ना केवल वो आपके पाप को क्षमा करने के लिए आया है, लेकिन आपके पाप को आपके जीवन से दूर उखाड़ने के लिए भी आया है। वो आपको पवित्र करने के लिए भी आया है, वो आपको सही और सिद्ध और सीधा करने के लिए भी आया है, वो आपको सुंदर बनाने के लिए आया है। जो गंदगी, वो दलदल में, पाप के दलदल में गिरने से जो गंदगी हमारे चरित्र में, हमारे सोच में, हमारे स्वभाव में जो गंदगी आ गई थी, यीशु मसीह उस पाप को साफ करता है। उस पाप को केवल माफ नहीं करता, उस पाप को क्या करता है? साफ भी करता है, अर्थात उसे हमारे जीवन से निकालने की सामर्थ्य भी रखता है। इसलिए मेरे प्रियो, इस बात को देखें परमेश्वर क्या कर रहा है। स्क्रीन पे देखिए, सबसे पहली बात, परमेश्वर स्वयं मिशन पर है। God himself is on mission. परमेश्वर खुद मिशन पर है। यहां पर परमेश्वर का पुत्र क्या कर रहा है? नगर नगर, गली गली, गांव गांव, मोहल्ले मोहल्ले में जा रहा है और क्या कर रहा है? राज्य का सुसमाचार प्रचार कर रहा है कि जहां पर परमेश्वर राजा है, जहां परमेश्वर पूजा जाएगा, जहां परमेश्वर जाना जाएगा, जहां पे नियम परमेश्वर के चलेंगे।
इस राज्य का प्रभु यीशु मसीह सुसमाचार प्रचार कर रहा है। यूहन्ना बारह का छियालीस हम देखेंगे।
मैं ज्योति हूँ और जगत में आया हूँ कि जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वह अंधकार में न रहे।
हालेलुया। क्या बोला यीशु मसीह ने? मैं कौन हूँ? मैं ज्योति हूँ। I am the light. I have come into the world as the light. मैं ज्योति हूँ, मैं स्वर्ग में ज्योति के रूप में आया हूँ, और जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वो अंधकार में नहीं रहेगा। यीशु मसीह इस जगत में इस मिशन पर आया था 2000 साल पहले कि वो पापियों को बचा ले और अंधकार में पड़ी हुई दुनिया के लोगों को अंधकार से बाहर निकाल ले। और प्रभु यीशु मसीह जब इस, इस, इस मिशन को लेकर जब प्रभु यीशु दुनिया में आया तो प्रभु यीशु मसीह ने एक सिद्ध जीवन भी जिया, कभी पाप नहीं किया, और फिर यीशु मसीह ने क्रूस पे मर के अपनी जान दे दी और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है। यही है सुसमाचार, यही है सत्य, यही है दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई जो मैं, मैं आपके सामने साफ-साफ कहता हूं, सुनने में कुछ खास नहीं लगती। इनफैक्ट पौलुस तो कहता है कि सुसमाचार, अ, उसमें, उसमें कुछ भी बात नहीं है, ये फूलिश मैसेज है, सुनकर कोई इंप्रेस नहीं होगा, सुनकर किसी को खास नहीं लगता। अगर हम बाहर जाएँ, किसी को बोलें प्रभु यीशु मसीह पापों के लिए मर गया, उनको ये बात बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी, क्योंकि वो पाप के अंदर पूरी तरह से पाप के अंदर पड़े हुए लोग हैं, जैसे आप और मैं भी थे। ये नहीं कि हम, हम ज्यादा अच्छे हैं, उसने हमारी आँखों को खोल दिया तो हम प्रभु को पहचान पा रहे हैं। केवल वो इस समय पाप के अंदर पूरी तरह से पूरी रीति से डूबे हुए हैं, इसलिए उनको पाप का बोझ महसूस नहीं होता। साधु सुंदर सिंह ने एक बात कही थी कि अगर आप पानी के नीचे होते हो, अगर आप पानी के अंदर हो, क्या पानी का वजन होता है? अगर ये बोतल जो है, यदि मैं इसको खाली कर दूँ तो तब हल्की होगी या भर दूँ तब हल्की होगी? आप जवाब दे सकते हैं, कब हल्की होगी, भरी हुई या खाली? खाली। इसका मतलब पानी के अंदर वजन है, हाँ या ना? पानी के अंदर वजन है। मनुष्य पाप के अंदर पूरी तरह से डूबा हुआ है, लेकिन, अ, जैसे कोई मनुष्य जैसे पानी के बिल्कुल नीचे है, पानी के अंदर है, पानी में तो वजन है, क्या उसको वजन महसूस होगा? नहीं। उसी मनुष्य को बाहर निकाल दो, उसके बाद उसके ऊपर तुम एक बा-, आधी बाल्टी पानी रख दो, आधा, आधा बाल्टी पानी, क्या उसको वजन महसूस होगा? तो फिर क्या फर्क है? पूरा का पूरा पानी उसके अंदर जब वो मनुष्य है उसे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पानी से बाहर निकाल दिया तो आधी बाल्टी का बोझ उसको उठाना मुश्किल लगता है। क्यों? यही है बचाए हुए और नहीं बचाए हुए लोगों का बीच का अंतर। जो लोग प्रभु में आ चुके हैं और जो जिनको अभी यीशु मसीह को पहचानना है, उनके अंदर यही तो फर्क है। जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानते हैं उन्हें पाप का कोई भी एहसास उनको नहीं है।
लेकिन एक बात तो सत्य है, प्रभु यीशु दुनिया में क्यों आया? पापियों को बचाने के लिए आया है। हालेलुया। और ये बात सत्य है, ये बात जैसे मैं सुना, ये बात सत्य है कि प्रभु यीशु मसीह, अ, दुनिया में, अ, पापियों, पापियों को बचाने के लिए आया है। इब्रानियों उसका दो का चौदह प-, पढ़ेंगे। इब्रानियों उसके दो का चौदह।
अतः जिस प्रकार बच्चे मांस और लहू में सहभागी हैं, तो वह आप भी उसी प्रकार उनमें सहभागी हो गया कि मृत्यु के द्वारा उसको जिसे मृत्यु पर शक्ति मिली है, अर्थात शैतान को शक्तिहीन कर दे।
यीशु मसीह शरीर और लहू में, मांस और लहू के रूप में क्यों आया? मतलब यीशु मसीह मनुष्य बनकर, इंसान बनकर क्यों आया? शैतान को हराने के लिए। हालेलुया। पाप का बलिदान, अपने आप को परमेश्वर के सामने बलिदान करने के लिए प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आया है और हमें अनंत जीवन के लिए, हमें अनंत जीवन देने के लिए इस दुनिया में आया है। छह का, यूहन्ना छह का इक्यावन देखेंगे।
जीवित रोटी जो स्वर्ग से उतरी मैं हूँ, यदि कोई इस रोटी में से खाए तो वह सर्वदा जिएगा, और जो इस रोटी में जगत के जीवन के लिए दूँगा वह मेरा मांस है।
हालेलुया। क्या कहा प्रभु ने? कि I am the living bread, मैं जीवित रोटी हूँ जो स्वर्ग से आया है। मैं स्वर्ग से उतरी हुई जीवित रोटी हूँ, जो मुझे खाएगा वो हमेशा के लिए जिएगा। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में एक मिशन पे आया है। दो हज़ार साल पहले वो ऐसी घूमने फिरने के लिए नहीं आया। प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में एक मिशन को, एक उद्देश्य को लेकर इस जगत में आया था, और वो था हमें पाप के अंधकार से निकालना। हमें पाप के अंधकार से निकालना, ये उसका कार्य है। कभी भी अपने आप को हम नहीं भुला सकते इस बात को कि प्रभु यीशु मसीह इस जगत में केवल हमारे दुखों को हटाने मिटाने नहीं आया। हमें यही लगता है कि प्रभु यीशु मसीह के पास जाएँगे सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऑफ कोर्स प्रभु यीशु मसीह हमारी सब समस्याओं को दूर करने की सामर्थ्य रखते हैं और करते भी हैं, पर अपनी मर्जी से और अपने समय पर करेंगे। लेकिन इस बात को नहीं भूलना है कि प्रभु का इस दुनिया में आने का प्राइमरी रीजन, पहला रीजन ये था हमारे पापों से हमको माफी देना। और जब हम उसके, अ, अपने पापों को मानकर, यीशु को मानकर और यीशु मसीह के बलिदान को सच्चा मानकर हम जब उसके रास्ते पर चल पड़ते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं और एक विश्वासी बन जाते हैं, तब जीवन की समस्याओं में वो हमें नहीं छोड़ता है। हालेलुया। वो हमारे साथ है। हालेलुया। लेकिन ये जानना है, प्रभु का मिशन है, the mission of God is saving sinners in the world. परमेश्वर का मिशन है दुनिया में पापियों को बचाना है।
सवाल उठता है, क्यों प्रभु, क्यों प्रभु इस मिशन पर है? परमेश्वर तो सिद्ध है, परमेश्वर तो संपूर्ण है, परमेश्वर तो कंप्लीट है अपने आप में। पिता, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तीनों एक साथ हैं, यूनाइटेड हैं, उनके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो सिद्ध हैं, कंप्लीट हैं और संतुष्ट हैं अपने आप में। फिर क्यों परमेश्वर इस मनुष्य को जिसने पाप किया है, इस मनुष्य को क्यों बचाने के लिए वो 2000 साल पहले आया? क्यों परमेश्वर पापियों को बचाने के लिए वो अपने पुत्र को बलिदान किया? क्यों उसने अपने बेटे को जलील होने के लिए पापियों के हाथ में सौंप दिया? कि जिन लोगों को यीशु मसीह ने बनाया वही लोग यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाएँ, उसके मुँह पर थूके, उसे गालियाँ निकालें, उसका मजाक उड़ाएँ, उसे नंगा कर दें। क्यों उसने ऐसा किया? Why is God so interested in man? क्यों परमेश्वर तुम लोगों में और मुझ में जो पापी हैं, क्यों परमेश्वर इतनी रुचि रखता है? क्यों सुसमाचार हमारे लिए इतना जरूरी है? क्यों हम जैसे लोग अपना, अपना करियर छोड़कर क्यों पास्टर बने हैं, क्यों इवेंजलिस्ट बनते हैं, क्यों मिशनरी बनते हैं, क्यों अपना घर बार छोड़कर सबसे पहले प्रभु के काम में लगते हैं, क्यों? इसका उत्तर हमें इसी वचन में, जो आज का हमारा वचन है, 35 वचन हमने देखा, लेकिन अब 36 वचन देखते हैं जो आपके सामने खुला हुआ, ध्यान से देखिए। 36 वचन क्या लिखा है?
और जनसमूह को देखकर उसे लोगों पर तरस आया, क्योंकि वे उन भेड़ों की तरह पीड़ित और उदास थे जिनका कोई चरवाहा न हो।
क्या लिखा है कि जब उसने भीड़ को देखा, जब उसने भीड़ को देखा तो क्या लिखा है? उसे भीड़ पर तरस आया। इसका मतलब वो लोगों से प्रेम करता है। उसने लोगों की दशा को, लोगों को नहीं पता, लोगों को नहीं पता कि वो उनकी क्या हालत है, लेकिन परमेश्वर जानता है कि ये लोग मेरे बिना नाश होने वाले हैं। प-, परमेश्वर को पता है, यीशु मसीह को पता है कि जगत का उद्धार केवल वो कर सकता है और उसने किया भी है। पापी लोग नहीं जानते कि पाप, पाप का अंत क्या होने वाला है, और वो है अनंत काल के लिए नरक की आग में जलना। यह है पाप का अंत। This is the result of death, the wages of sin is death. पाप की दिहाड़ी मजदूरी क्या है? मृत्यु। हमने पाप किया, और अगर हमने पाप किया है तो पाप का, पाप का रिजल्ट मिलेगा हमें, और पाप का इनाम क्या है? अनंत काल की मृत्यु, सदा के लिए परमेश्वर से दूर रहना, यह है सजा। और इसलिए परमेश्वर इस मिशन पर है। परमेश्वर इसलिए इस मिशन के, इस मिशन में उसने अपने पुत्र को भेजा है क्योंकि वो लोगों से प्रेम करता है। और यही हमारी दूसरी शिक्षा का विषय है, परमेश्वर स्वयं मिशन पर है क्योंकि वह लोगों से प्रेम करता है। उसे, उसे लोगों पर तरस आया। When he saw the crowds, he had compassion for them, क्योंकि वो हैरास थे। उनको यहां से क्या लिखा है हिंदी के अंदर, कैसे लिखा है? क्योंकि वो उन, उन भेड़ों के समान थे, पीड़ित थे, उदास थे, जिनका कोई चरवाहा नहीं है। आज आप उन लोगों के बारे में देखो, आज, और एक बड़ी, एक बहुत अजीब सी बात है, हम सुबह सेक्टर 14 चर्च में हम लोगों ने ये गीत गाया, प्रभु के बारे में हमने वचन बोला, आराधना की, प्रार्थना की, सब कुछ किया। हमने Gurgaon शहर के लिए प्रार्थना की, हमने दुनिया भर के लिए प्रार्थना की। फिर हम जब बाहर निकले तो सेक्टर 14 चर्च के बाहर एक घर है, वहाँ पे कोई दफ्तर वफ्तर चलता है, वहाँ पे सफ़ेद टेंट लगाकर भजन कीर्तन चल रहा था किसी और लोगों का। और जब निकलने के बाद रास्ते में बहुत गाड़ियाँ थी, तो मैं टेंट के साथ साथ चल के अपनी गाड़ी की तरफ जा रहा था, और वो हारमोनियम तबला लेकर जो भजन गा रहे थे ना, पता उस भजन की लाइन क्या थी? पाप का बोझ हमारे सिर पर है, पाप का बोझ हमारे सिर पर है और हमें बचा ले, हमें छुड़ा ले। लेकिन वो उसको गा रहे हैं जो मरा हुआ है। वो मांग रहे हैं, वो कह भी रहे हैं पाप का बोझ हमारे सिर पर है, लेकिन पाप का बोझ हमारे सिर पर उठाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने पाप को अपने ऊपर उठा लिया है। एंड I was like, हे प्रभु, यहाँ पर चर्च है और यहाँ पे सच्चाई बोली जाती है, यहाँ पर तेरा वचन बोला जाता है, ठीक इसके सामने लोग अपने पापों के लिए रो रहे हैं। प्रभु, इनको नहीं पता कि तू ही उद्धार करता है और तू ही इनको सत्य बताने वाला है, तू ही इनको बचाने वाला परमेश्वर। मैं कहा प्रभु, ये कैसी, अगर ये थोड़ा सा इस तरफ आ जाए इनकी जिंदगी बदल जाएगी, इनका अनंत काल बदल जाएगा। सड़क पार करनी है बस, ठीक आमने सामने था, चर्च के बिल्कुल 10 मीटर पे लोग रो रहे थे, पाप की, पाप का बोझ हमारे ऊपर भारी है। नहीं पता कि यीशु मसीह ही है जो हमें पाप से बचा सकता है। और ये पाप बड़ा गंभीर इसलिए है क्योंकि इस परमेश्वर बहुत पवित्र है, इसलिए पाप गंभीर है। स्वर्ग बहुत पवित्र जगह है। जब, जब शैतान, जो कि पहले शैतान नहीं था, जैसे ही उसके मन में पाप का विचार आया उसे नीचे गिरा दिया गया, क्योंकि स्वर्ग में अपवित्रता, बुराई स्वर्ग में वास नहीं कर सकती। अगर वास नहीं कर सकती, इसका मतलब प्रवेश कैसे करेगा पापी मनुष्य? इसलिए पापों की माफी पाना बहुत जरूरी है। और यही सुसमाचार का कोर है, यही सुसमाचार का केंद्र बिंदु है, गुनाहों की माफी। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, जब मनुष्य का पुत्र क्रूस पे उठाया जाएगा तब वो सारी जातियों को अपने पास बुला लेगा। जब, जब मनुष्य का पुत्र उठाया जाएगा, मतलब जब वो, जब मनुष्य का पुत्र अर्थात यीशु मसीह, जब यीशु मसीह क्रूस पर उठाया जाएगा तो उसने कहा सब लोगों को मैं अपने पास बुला लूंगा।
सब जातियों के लोगों को मैं मेरे पास बुलाऊँगा। लिखा है कि तब उसके बाद प्रभु ने कहा कि गुनाहों की माफी का सुसमाचार पूरी दुनिया में प्रचार किया जाएगा। हालेलुया। आज हमें गुनाहों की माफी का सुसमाचार प्रचार करना है और उस पर पहले विश्वास करना है। परमेश्वर प्रेम करता है, परमेश्वर हमें प्रेम करता है। हालेलुया। वो हैरास थे, वो हेल्पलेस थे, उनका कोई मददगार नहीं था, वो भेड़ें थीं जिनका कोई चरवाहा नहीं है। परमेश्वर स्वयं मिशन पर है। और दूसरी बात, परमेश्वर इसलिए मिशन पर है क्योंकि वो क्या करता है, लोगों से प्रेम करता है। <clears throat> अब परमेश्वर को देख लिया हमने, परमेश्वर के पुत्र को देख लिया, वो क्यों मिशन पर है ये हमने देख लिया। अब हम एक सवाल उठता है, इसमें मेरा क्या काम है? मैंने तो विश्वास कर लिया, मैंने तो मैंने तो प्रभु यीशु को मान लिया, मेरे गुनाह तो माफ हो गए। आज मैं मजाक मजाक में अपने परिवार से किसी से पूछ रहा था, मैंने उनको बोला, मैंने बोला तुम्हारा उद्धार हो गया, मजाक में बोल रहा था, तुम्हारा उद्धार हो गया? तो उन्होंने बोला हाँ मेरा उद्धार हो गया। तो हम सबका उद्धार तो हो गया, हमारे पाप माफ तो हो गए, हमें पाप की दलदल से निकाल लिया गया है। त्रुटियाँ हैं, गलतियाँ हैं, कमजोरियाँ हैं, अभी भी कभी-कभी गिर जाते हैं, पर प्रभु हम पे मुरम्मत कर रहा है, हमें हमें नया बना रहा है। ऐसा नहीं कि अब हम पाप नहीं करते, लेकिन हमारा उद्धार हो चुका है। कभी भी हम इस बात पर डाउट ना करें कि अगर मैं आज मर गया तो कहाँ जाऊँगा, क्योंकि मैंने कल तो पाप किया था और आज मेरी मृत्यु हुई, तो इसका मतलब मैं कहाँ जाऊँगा, मैंने तो पाप, मैं तो पाप करके मरा हूँ। विश्वासी जीवन में हमसे पाप होगा, विश्वासी जीवन में हमसे पाप होगा, लेकिन जितनी बार हमसे पाप होगा उतनी बार हम शांति में नहीं बैठ सकते तब तक जब तक कि हम घुटनों पे आके माफी ना मांग लें। और जब हम माफी मांगते हैं एक विश्वासी के रूप में, जब हमसे गलती हो जाती है, पाप हो जाता है, जब हम परमेश्वर से माफी मांगते हैं तो हमें इस बात की गारंटी होनी चाहिए कि वो हमें माफ करता है, वो हमें माफ कर देता है। तो हमारा तो हो गया उद्धार, बट अब इस मिशन को लेकर मेरा क्या रोल है? ये तो खुदा का मिशन है ना, ये तो मिशन खुदा बाप का है, उसका मिशन है, उसकी दुनिया है और ये दुनिया के लोग उसके हैं। दुनिया के लोगों ने पाप किया है, परमेश्वर ने मुझे तो बचा लिया, खुदा का धन्यवाद हो, लेकिन अब जो बाकी लोग बचे हैं इनको बचाना किसका काम है? परमेश्वर का काम है, क्योंकि उसकी दुनिया है। इसमें मेरा क्या रोल है? और इस रोल के बारे में प्रभु आगे बोलते हैं। हमने 35 देखा, 36 देखा, अभी हम सैंतीस और 38 को देखेंगे। 37 में क्या लिखा है?
तब उसने अपने चेलों से कहा, पकी फसल तो बहुत है, परंतु मजदूर थोड़े हैं। इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे।
ओके, तैयार फसल तो बहुत है पर मजदूर कम है। इसका मतलब क्या है? तैयार फसल तो बहुत है मतलब बहुत से लोग, भीड़ों की भीड़ तैयार है प्रभु यीशु को ग्रहण करने के लिए, पर काटने वालों की कमी है, मजदूरों की कमी है, मतलब उनको जाके बताने वालों की कमी है। पर दुनिया में चार बिलियन से भी ज्यादा, ध्यान सुनना इस बात को, दुनिया में चार बिलियन से भी ज्यादा विश्वासी हैं और तीन बिलियन से ज्यादा अब तक प्रभु को नहीं जानते। अब बताओ, दुनिया में प्रभु को जानने वाले ज्यादा हैं या प्रभु को ना जानने वाले ज्यादा हैं? जानने वाले प्रभु को, यीशु मसीह को मानने वाले ज्यादा हैं, ना मानने वाले कम हैं। कितने हैं? तीन बिलियन। जानने वाले कितने हैं? चार बिलियन। तो प्रभु का ये वचन हमारे दिल को दुख पहुंचाने वाला वचन है एक्चुअली, क्योंकि ये सत्य है, पर हमें शर्म आनी चाहिए कि क्या लिखा है, फसल काटने वालों की कमी है। मतलब चार बिलियन लोग प्रभु को जानते हैं, तीन बिलियन लोग प्रभु को नहीं जानते हैं, और तो भी सत्य का वचन क्या बोल रहा है कि काटने वालों की कमी है। इसका, इसमें सोचने की बात है। इसका मतलब कलीसिया निष्क्रिय है। कलीसिया, दुनिया भर की जो कलीसिया है ना, जितने जोश में कलीसिया को होना चाहिए नहीं है। जितना हमारे अंदर जुनून खुदा की महिमा के लिए और आत्माओं को जीतने के लिए जितना जोश हमारे अंदर होना चाहिए ना, उतना नहीं है। इसीलिए चार बिलियन खुदा को जानते हैं, तीन बिलियन खुदा को नहीं जानते, लेकिन अभी तक नहीं जाना, दो हजार साल हो गए। किसी ने कहा यह सोचने की बात है कि दुनिया के कोने-कोने में छोटे से छोटा शहर, छोटे से छोटा गांव, छोटे से छोटा पहाड़ी पर बसा हुआ कोई प्रदेश की बात, कोई, अ, कोई छोटे से गांव की बात कर लो, दुनिया के कोने-कोने में कोका कोला पहुंच गया है, यीशु मसीह का नाम नहीं पहुंचा है। और यह हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है कि अब तक कितने लोग हमारे अपने देश में दो हज़ार साल पहले संत थॉमस इस, इस देश में, हमारे देश में सुसमाचार लेकर के आया। दो हज़ार बाईस साल के बाद आज केवल पांच प्रतिशत लोग इस देश में यीशु मसीह को जानते हैं। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार कौन है? चर्च जिम्मेदार है, हम जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम मजदूर नहीं बने हैं। प्रभु ने कहा फसल तो तैयार है, लोग तैयार है, तुम ये मत सोचो कि लोग विश्वास नहीं करेंगे। मुझे याद नहीं मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया कि नहीं, लेकिन एक अनूप सिद्धू नाम का सिख लड़का एक साल पहले कनाडा में मेरी उससे मुलाकात हुई। हमारे चर्च ने बोला कि आप भी सिख बैकग्राउंड से, आप इसको मिलो। वो चर्च में आया था, मैं उसको मिला और मेरे को मिलते साथ उसने बोला, कॉफ़ी शॉप पे गए और बैठे, और जैसे ही वो बैठा वो डर गया। उसने बोला देखो मैं तैयार नहीं हूँ पास्टर। तो मैं, मैंने बोला मैं सिर्फ आपसे मिलने आया हूँ। उसने बोला मैं तैयार नहीं हूँ ग्रहण करने के लिए, मैं, मैं नहीं मानता यीशु मसीह परमेश्वर है। उसने मुझे साफ साफ बोला, पर उसने बोला मैं खोज कर रहा हूं। और उसने बोला मैं गिनती की किताब तक पहुंच गया हूं, मैं अच्छे से स्टडी कर रहा हूं। ये दस ग्यारह महीने पहले की बात है।
यहाँ आने के 10-12 दिन पहले की बात है, जब मैं INDIA आया उसके 10-12 दिन पहले हमारे चर्च में हम 7 पास्टर लोग हैं और हर म-, हर सोमवार को 2 बजे हम लोग मीटिंग करते हैं। और जब आने से पहले जो हमारी मीटिंग थी, जब उस मीटिंग में मैं, हम सब बैठे हुए थे, तो जो हमारा जो नौजवानों का पास्टर है, जो यूथ पास्टर है, उसने एक बात बोली और उसने कहा कि मैं एक, एक खुशखबरी देना चाहता हूँ, एक अनूप सिद्धू नाम का लड़का है, उसने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया है। पर ये किस बात को, ये, ये तो एक ही आदमी है, लेकिन मैं आपको सच बताऊं, दुनिया के कोने-कोने में भीड़ों की भीड़ प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर रही है, लेकिन और भीड़ों की भीड़ तैयार है। कमी है मिशनरीज की, कमी है उनकी जो जाके उनको बताएँगे, कमी है एक, एक एक्टिव कलीसिया की कमी है, एक ऐसी कलीसिया की कमी है, मतलब कलीसिया जो है पूरी विश्वीय कलीसिया है, ये उतनी जोश में नहीं चल रही है। हमारे इसी चर्च मैंने अपने हाथों से एक जवान को बपतिस्मा दिया था। उसको जब मैं आप, अ, अ, INDIA आया तो कब की बात है ये, लगभग 4-5 दिन पहले की बात है। तो सुबह सुबह मैं उठा और जब, अ, उठा तो उठते साथ मुझे उसका ख्याल आया, तो मैंने उसको टेक्स्ट किया, उस जवान को मैंने मैसेज किया और मैंने बोला कि क्या हम बात कर सकते हैं। और वो भी खुश हुआ कि, अ, कि हम, हम बात कर पाएँगे। तो उसी दिन शाम को, अ, मेरी उससे बात हुई और मुझे मालूम था कि वो नौजवान, मुझे कुछ कुछ डाउट था कि वो नौजवान प्रभु के रास्ते पर नहीं चल रहा, वो किसी झूठी कलीसिया का मेंबर, मेंबर बन चुका है। झूठी कलीसिया मतलब वो जो, अ, बाइबल तो अपने पास रखते हैं, लेकिन उन, उनकी शिक्षा में एक, अ, शैतान का काम चल रहा होता है। अब ये जिस कलीसिया का ये मेंबर है, मैंने बाद में मैंने पता लगाया, जिस चर्च का ये मेंबर है उस चर्च में ऐसे ऐसे विश्वास किया जाता है कि चर्च में गाने नहीं गाने चाहिए, चर्च में, अम, अ, चर्च में आप गाना नहीं गा सकते, आ-, आपका पास्टर सच्चा पास्टर तभी है अगर आपका पास्टर आपको बहुत डांटे और जीवन में कम से कम एक बार आपको थप्पड़ मारना, पास्टर आपको थप्पड़ मारेगा। अगर पास्टर ने आपको थप्पड़ नहीं मारा इसका मतलब आपकी कलीसिया झूठी है। इस प्रकार के अजीब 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 अजीबो गरीब शिक्षा पर वो विश्वास करता है। यहाँ तक कि यीशु मसीह का भेजा हुआ जन दुनिया को बचाने के लिए जो अब आया है वो सिंगापुर में पैदा हुआ है। इस प्रकार की उल्टी पुल्टी शिक्षा, इसको झूठी कलीसिया बोलते हैं। तो वो ये झूठी कलीसिया के अंदर फंसा हुआ है। मुझे डाउट तो था, तो मैंने उससे बात करी तो मैंने उससे काफ़ी सारे सवाल पूछे, पर मैंने, और उसने मुझे उत्तर दिया और मैं पहचान गया कि ये, ये फंसा हुआ है बहुत बुरे तरीके से। पर मैंने एक बात को देखा उसके अंदर, वो मुझे अपनी तरफ जीतने के लिए कोशिश कर रहा था और उसने बहुत को भरपूर कोशिश की। उसने, उसने ये तक कहा कि पास्टर मेरे दिल में आपके लिए बोझ है। लो, वो मेरे लिए बोझ लेके बैठा है, झूठी कलीसिया में बैठा हुआ है खुद।
पर यहाँ पर जिस बात की मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखो झूठी कलीसिया वालों के अंदर कितना जोश है। आपको मालूम है वो, वो फंसा कैसे झूठी कलीसिया में? वो बाइबल सोसाइटी ऑफ INDIA गया था बाइबल खरीदने के लिए। बाइबल सोसाइटी ऑफ INDIA के बाहर उसे एक नौजवान मिला जो झूठी कलीसिया का मिशनरी था। उसको मालूम है कि यहाँ लोग घुसते हैं, क्रिश्चियन लोग घुसते हैं, उनको अपनी तरफ फंसाना है, तो वो उनको कुछ पर्चियाँ बांट रहा था। और बीएसआई के बाहर उसको वो जो झूठे शिक्षा की जो पर्ची थी वो उसको दी गई, उसको उसने पढ़ना शुरू कर दिया। आज पाँच साल हो गए वो फंसा हुआ उसके अंदर। उसके बाद मैंने काफ़ी समय लिया, उसको बहुत सारा प्रमाण दिए, मैंने उसको बहुत सारे सबूत बना बना कर भेजे, इकट्ठा कर कर भेजा इंटरनेट से कि इसको पढ़ मेरे दोस्त और तू सच्ची शिक्षा में वापस आ जा। पर आप सोच के देखो कि कितना जोश रखते हैं झूठी कलीसिया वाले। हमारे र-, रजोकरी के अंदर चार पाँच साल पहले की बात है कि झूठी शिक्षा वाले आए थे, यरूशलेम माता वाले। कितने लोगों ने सुना यरू-, यरूशलेम माता वालों के बारे में? तो, अ, यरूशलेम माता वाले कोई आए थे यरूशलेम, अ, यरूशलेम गांव कह रहा हूँ, वहां भी गए होंगे वैसे आज के डेट में तो वहां भी पहुंच गए हैं झूठी शिक्षा वाले। खैर अभी तो र-, र-, रजोकरी पहुंचे। कहाँ पहुंचे? रजोकरी। और चार बजे पांच बजे के आसपास की बात है, मुझे राम सफल जी का फोन आया था कि, अ, भैया यहाँ पर ना कोई यरूशलेम माता वाले आए हैं। पैंतालीस मिनट के अंदर हम वहां पे पहुंच गए थे और इकट्ठा किया लोगों को और बताया कि ये यरूशलेम माता वाली झूठी शिक्षा है, इसके अंदर फंसना नहीं है। पर आप दे, और पर वो वहां पहुंच कैसे गए? दो दो करके निकलते हैं और घर घर में पहुंच जाते हैं। उनको पता है कि, अ, क्रिश्चियन लोगों को पकड़ो और इनको फंसाएंगे अपने वाले, अ, अपनी झूठी शिक्षा के अंदर। जो मेन चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, जोश देखो उनका, झूठी शिक्षा वालों का जोश देखो, कलीसिया का जोश किधर है? और जो लोग प्रभु को नहीं जानते, जो मूर्ति पूजा करते हैं, उनका जोश तो आप देख ही रहे हो। क्या जोश के साथ इस, इस देश में जो बाईस जनवरी को हुआ वो आप सबको पता है। वो जोश अब तक बरकरार, बरकरार है। उसी जोश में बढ़ के इतने सालों का नतीजा उन्होंने बाईस जनवरी को देखा। तो जो प्रभु को नहीं जानते उनके अंदर जोश है, जो झूठी शिक्षा वाले हैं उनके अंदर जोश है, जो प्रभु को, जो सच्चे खुदा को जानते हैं, वेयर is there जोश, उनका जोश कहाँ है? और इसका उत्तर ये, इस, इसका जो है ना हल इसी में है। हमें अपने आत्मिक जीवन में आगे बढ़ना है, हमें अपने आत्मिक जीवन में उन्नति करने की जरूरत है। और ये पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात है। अब नहीं हो आप बच्चे, बड़े हो, बच्चों की तरह व्यवहार करते हो, वो बात अलग है।
बहुत, अ, अ, जैसे पौलुस कहता है, तुम्हें अब तक सॉलिड चीजें समझ में आ जानी चाहिए थी, अब तक तुम दूध पीते बच्चे हो, पर वो तुम्हारी गलती है, वो तुम्हारी कमी है, तुमने ग्रो करना बंद कर दिया। और बहुत बार मैं अपने बारे में इस चीज को सोच, आज मैं 40 साल का हो गया हूं और मैं बहुत बार रुक रुक कर अपने जीवन के बारे में देखता हूं कि जितना मुझे प्रभु को जान लेना चाहिए था शायद मैंने अब तक नहीं जाना है। और ये हम सबकी सच्चाई है। और हम सब अपने अपने जीवन को देखें, जितना हमें प्रभु में बढ़ जाना चाहिए था, उसके ज्ञान में, उसकी आत्मा में, उसके सामर्थ में, उसके आनंद में, उसकी सेवा में, जितना हमें बढ़ जाना चाहिए था, हम शायद नहीं बढ़े हैं। तो परमेश्वर मिशन पर है। वो मिशन पर इसलिए है क्योंकि वो हमसे प्रेम करता है। पर हम तो बचा लिए गए, अब इसमें मेरा रोल क्या है? और यहीं पे मैं समाप्त करना चाहूंगा कि परमेश्वर अपने मिशन में हमें साथ जोड़ने के लिए बुलाता है। परमेश्वर आपको उसके मिशन में जुड़ने के लिए आमंत्रित करता है। यहां पे क्या लिखा हुआ है कि फसल तो बहुत है बट काटने वाले कम हैं, इसलिए तुम प्रार्थना करो, फसल के स्वामी से प्रार्थना करो कि वो फसल के काटने वाले मजदूर भेजे। अब आपको समझ में आया कि इसमें आपका रोल क्या है? आपको समझ में आया कि प्रभु के मिशन में आपका रोल क्या है? प्रभु कहता है मेरा मिशन है दुनिया को बचाना है, और मैंने दुनिया को बचाने के लिए ना अपने पुत्र को भेजा, मैंने अपने पुत्र को बलिदान कर दिया क्रूस के ऊपर। जिसने पाप नहीं किया उसने पापियों के लिए अपनी जान दे दी है, और उस पर हमने विश्वास कर लिया, खुदा का धन्यवाद हो। लेकिन जहां तक मिशन की बात आती है, salvation done, mission not done, इस बात को समझो। सैल्वेशन, उद्धार हो चुका, आपको मिल चुका उद्धार, लेकिन मिशन पूरा नहीं हुआ है। और उस मिशन में आपको अपना रोल निभाना है। और उस मिशन के लिए पहला कार्य क्या करना है? उस मिशन के लिए पहला कार्य है मजदूरों के लिए प्रार्थना करो। प्रार्थना करो कि बहुत से लोग ऐसे खड़े हो जाएं जो सुसमाचार की सेवा दुनिया भर में करें, और वो जो 3 बिलियन लोग हैं वो बचा लिए जाएं। हालेलुया। और प्रभु ने कहा कि जब राज्य का सुसमाचार सब जातियों में प्रचार किया जाएगा तब अंत हो जाएगा, तब यीशु मसीह वापस आ जाएगा। आज भी हमारे देश की 2000 जातियां ये यीशु मसीह का सुसमाचार सुनने के लिए इंतजार कर रही हैं। भारत देश के अंदर 2000 जातियां इंतजार कर रही हैं सुसमाचार कोई आए उनको बताए और उनकी आंखें खुल जाएं और वो प्रभु को जान लें। 800 जातियां पाकिस्तान के अंदर इंतजार कर रही हैं, 800 जातियां पाकिस्तान में इंतजार कर रही हैं सुसमाचार वालों का। 500 जातियां चाइना के अंदर इंतजार कर रही हैं, 500 जातियों के लोग चाइना के अंदर वेट कर रहे हैं सुसमाचार उन तक पहुंच जाए। नेपाल के अंदर 250 जातियां, 400 जातियां नेपाल के अंदर इंतजार कर रही हैं, 230 जातियां नेपाल, अ, बांग्लादेश के अंदर इंतजार कर रही हैं सुसमाचार उन तक पहुँच जाए। यही पाँच टॉप देश हैं पूरी दुनिया में। जब इन पाँच देशों में सुसमाचार का काम पूरा हो जाएगा, प्रभु यीशु मसीह वापस आ जाएगा। जब राज्य का सुसमाचार हर जाति तक पहुँच जाएगा, तब अंत हो जाएगा। और इसीलिए हमें प्रार्थना करनी है भारत के लिए, प-, अ, अ, पाकिस्तान के लिए, चाइना के लिए, नेपाल के लिए और बांग्लादेश के लिए। और इसके अलावा और बहुत से जो देश हैं जहाँ पर अभी सुसमाचार नहीं पहुँचा है, इन देशों के लिए हमें प्रार्थना करनी है। और केवल प्रार्थना नहीं करनी मजदूरों के लिए, मजदूर बन भी जाना है। मजदूरों के लिए प्रार्थना ही नहीं करनी, और क्या करना है, साथ में मजदूर बन जाना है। कौन है मजदूर? जो दूसरों को प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताता है। That's a मजदूर। वो है मजदूर। आप अपने, और आपको पास्टर बनने की आवश्यकता नहीं है, आपको अपनी जॉब छोड़कर इवेंजलिस्ट, मिशनरी, अ, चर्च के अंदर, अ, अ, इंटर्नशिप करने की आवश्यकता नहीं है। आप जहाँ हो जैसे हो आप प्रभु के लिए जीना शुरू कर सकते हो। लेकिन आप में से जिनको प्रभु ने बुलाहट दी है, उस बुलाहट में आज्ञाकारिता में आना भी जरूरी है। जिनके लिए विशेष बुलाहट है, पास्टर बनने के लिए, मिशनरी बनने के लिए, इवेंजलिस्ट बनने के लिए, आपको आगे भी आना है और आज्ञा माननी है और प्रभु की सेवा में लग जाना है। इस वचन में हमने देखा प्रभु यीशु मसीह गांव-गांव, नगर-नगर जाते हैं और ये इस बात की तस्वीर है कि परमेश्वर स्वयं मिशन पर है। पर क्यों है वो मिशन पर? क्योंकि वो लोगों से प्रेम करता है। लिखा, लिखा है जब उसने भीड़ को देखा उसे लो-, भीड़ पर तरस आया, क्योंकि वो, वो, वो लोग हैरास्ड, उनका वो लोग, अ, क्या वर्ड लिखा है उसके अंदर, वो पीड़ित लोग हैं। प्रभु पीड़ित लोगों को देखकर उन पर तरस खाता है। और सबसे बड़ी पीड़ा हमारी पाप की पीड़ा है। और पीड़, और पीड़ाएँ तो हैं, लेकिन सबसे बड़ी पीड़ा हमारे पाप की पीड़ा है। लेकिन यहाँ पर प्रभु ने कहा कि फसल तैयार है, बहुत हैं लोग विश्वास करने वाले, तुम मजदूरों के लिए प्रार्थना करो। और मैं आपसे ये कहता हूँ कि मजदूरों के लिए प्रार्थना मत करो, सिर्फ प्रार्थना मत करो, मजदूर बन भी जाओ। हालेलुया। तीन बातों को हमने देखा। परमेश्वर स्वयं मिशन पर है, वो इसलिए मिशन पर है क्योंकि वो लोगों से प्रेम करता है, पर आपको भी वो इनवाइट करता है उस मिशन में जुड़ने के लिए। मैं इंतजार कर रहा हूं कि कब, और मैं जल्दबाजी नहीं करूंगा क्योंकि खुदा बाप अपना, अपना काम अपने समय पर करता है, लेकिन मेरे ख्याल में तीन साल हो जाएँगे या होने वाले हैं जब, I don't know, दो या तीन साल हो जाएँगे जब निहाल और अमित और तपस इस चर्च में इंटर, मैं सोचता हूं कब, कब तक ये जाने का समय कब आएगा। और आप लोगों को प्रार्थना करनी है कि आपकी कलीसिया, ये Yeshu Naam Satsang कलीसिया, ये इन लोगों को भेजने वाली कलीसिया बने। इन लोगों को भेजना है। हमारी बुलाहट केवल लाने की नहीं है। हम लोगों को यहाँ पे लेके आते हैं, ट्रेन करके फिर भेजते हैं। ये है हर कलीसिया की बुलाहट।
अब, अब आप लोगों को प्रार्थना हम डेली डेली हर रोज आपको अपनी प्रार्थनाओं में रखना है, अमित को और निहाल को और तपस को, जो खुदा की इनके लिए, इन तीन लोगों के लिए विशेष रूप से जो इच्छा है प्रभु उसको जाहिर करे ताकि वो यहाँ से जाएँ और सुसमाचार का प्रचार करें। पर जब वो चले जाएँगे उसके बाद और कौन, फिर कौन होगा जो ट्रेनिंग में आएगा, या कौन होगा जो, जो देना चाहता है अपना जीवन खुदा की सेवा के लिए। ये तो साइकिल है जो मल्टीप्लाई होना चाहिए, पर इसके लिए कलीसिया को निष्क्रिय अगर होएगी तो नहीं होगा। लेकिन जब कलीसिया एक्टिव हो जाएगी, जब प्रार्थना में मजबूत हो जाएगी, हम जब प्रार्थना में बुलंद हो जाते हैं तो परमेश्वर हमें अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल करता है। मैं बहुत खुश हूँ कि जब हम यहाँ से गए थे तब, अ, चकरपुर की बातचीत हम कर रहे थे। जिस रात हमारा कनाडा का वीज़ा आया उस रात को भी हम, अ, इस बात की चर्चा करके ही, अ, उस, उस दिन भी हम लोगों ने मीटिंग की थी। पास्टर अरविंद और मैंने उस दिन हमने तीन चार घंटे बिताए थे अगली कलीसिया स्थापना के, के बारे में। उसके बाद मैं विक्टर के घर पे रात को दस बजे था, जब, अ, मैं गाना रिकॉर्ड कर रहा था, तब रात को दस बजे वीज़ा आया। मैं कहा प्रभु तेरी, तेरी, तेरी महिमा हो, पर ये हमारा चर्च जिसकी हम आज बातचीत बड़ी कर रहे थे, और मुझे बहुत खुशी हुई कि वहाँ जाने के बाद तीन चार महीने में चकरपुर का चर्च शुरू हो गया था। हालेलुया। यही है हमारा काम है मल्टीप्लिकेशन। हमें मल्टीप्लाई करना है कलीसियाओं को और अगुवों को, लीडर्स को हमें मल्टीप्लाई करना है। अपना जीवन मेरे प्रियो प्रभु की महिमा के लिए दे दो, अपना जीवन प्रभु के मिशन के लिए दे दो, अपने आप को समर्पित कर दो कि प्रभु मैं हूँ, तेरे सामने हूँ, अनाड़ी हूँ, अनपढ़ हूँ, पर तू मुझे इस्तेमाल कर। दे दो अपना जीवन प्रभु की महिमा के लिए और देखो खुदा किस तरह आप, पर जब तक आप अपने जीवन का कंट्रोल अपने हाथ में रखना चाहेंगे ना, वो आधा अधूरा समर्पण पसंद नहीं करता, ग्रहण ही नहीं करता। आधा अधूरा समर्पण, मैं प्लान करूँगा, मैं डिजाइन करूँगा, मेरे अनुसार होगा, इतना सा मैं करूँगा, बाकी नहीं करूँगा। हम जब प्लानिंग करते हैं अपने हिसाब से, हम जब क्या बोलते हैं उसको, कंडीशन लेकर हम समझौता करने जाते हैं प्रभु के साथ, जब ऐसा होगा तब सेवा करूँगा, या इतनी सेवा करूँगा, या ये वाल, ये वाली सेवा करूँगा पर ये वाली सेवा नहीं करूँगा। जब, जब तक आप ये तिगड़म चलाओगे प्रभु आपको इस्तेमाल नहीं करेगा। ही वांट सरेंडर, उसे सरेंडर चाहिए, समर्पण चाहिए। मैं ये कह सकता हूँ और कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ, यदि आप समर्पण करेंगे प्रभु आपको अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल करेगा। आप अपने जीवन को देने वाले बने। हालेलुया। आइए हम यहाँ पे समाप्त करें। प्रभु हम, अ, सबको बड़ी आशीष दे और, अ, इस वचन को हमारे अंदर, अ, फल लेकर के आए। आइए हम दो मिनट के लिए प्रार्थना करेंगे और अपनी आँखों को हम बंद करें।